नमस्कार दोस्तों, Kangana Ranaut अयोध्या जाकर रामलला के दर्शन कराई, इजराइल के राजदूत से मिलाई, रामलीला मैदान में तीर चलाने भी पहुंच गई, लेकिन उनका एक भी तीर निशाने पर नहीं लग पाया। ना ही रावण पर लगा, ना ही उनकी फिल्म Tejas के बॉक्स ऑफिस पर। इतना प्रमोशन करने के बाद भी कंगना अपनी फिल्म को हिट करवाने में नाकाम साबित हुई हैं। दोस्तों, कंगना की फिल्म Tejas का ओपनिंग डे पर ही बंटाधार हो गया है। पहले दिन ही Tejas दर्शकों के लिए तरस गई। कंगना ने भक्त लॉबी को लिभाने की खूब कोशिश की। उन्होंने यहां तक कह दिया कि मोदी जी तो इंसान ही नहीं है, वो तो अवतार हैं, लेकिन फिर भी भक्त लॉबी को लुभा नहीं पाई। अब या तो कंगना की फिल्म में ही कोई दम नहीं होगा या फिर भक्त लॉबी ही कम पड़ गई होगी, इसलिए शायद ओपनिंग डे पर Tejas डेढ़ करोड़ रुपए भी नहीं कमा सकी। यही नहीं, ये साल 2014 में रिलीज हुई कंगना की फ्लॉप फिल्म रिवॉल्वर रानी से भी पीछे रह गई है। इस फिल्म ने सिर्फ एक करोड़ तीस लाख रुपए की ही कमाई की थी। दोस्तों, बॉक्स ऑफिस पर Kangana Ranaut की पिछली रिलीज धाकड़ भी डिजास्टर साबित हुई थी। यही नहीं, बीते आठ साल में यानी कि 2014 में आजादी मिलने के बाद से उनकी आठ फिल्में लगातार पिट चुकी हैं। ऐसे में उनको उम्मीद थी कि शायद वायुसेना फाइटर जेट पायल Tejas गिल की कहानी दर्शकों को पसंद आ जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। सैकनिल्क की रिपोर्ट के मुताबिक करीब 45 करोड़ रुपए के बजट में बनी Tejas ने ओपनिंग डे पर एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का नेट कलेक्शन किया है। यह फिल्म देश भर में 2000 से ज्यादा स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है, लेकिन हालत यह है कि थिएटर में 100 में से चौरानवे सीटें खाली ही नजर आ रही हैं। हालांकि रात के शो में ऑडियंस ऑक्यूपेंसी बढ़कर 10% तक जरूर पहुंची थी, जिससे किसी तरह फिल्म एक करोड़ का आंकड़ा पार कर पाई थी, वरना ये भी मुश्किल ही था। दोस्तों, सोशल मीडिया पर भी कई लोग Tejas को लेकर अपनी राय दे रहे हैं। कन्हैया कुमार के पैरोडी अकाउंट से ट्वीट किया गया है, आजादी को भीख और असली आजादी 2014 के बाद मिली बताने वाली Kangana Ranaut को जनता ने करारा जवाब दिया है। आज इनकी रिलीज हुई Tejas movie सुपर फ्लॉप रही। पहले दिन की कमाई 25 लाख के अंदर रही। जनता को मूर्ख समझने वाले समझ जाएं, ये जो पब्लिक है सब जानती है। अभिषेक गोयल लिख रहे हैं, मोदी जी से ज्यादा बुद्धिमान और मोहन भागवत से ज्यादा राष्ट्रवादी मैडम Kangana Ranaut की फिल्म Tejas रिलीज होते ही विसर्जित हो गई। पहले दिन का कलेक्शन 2 करोड़ और ओवरऑल कलेक्शन 10 करोड़ का अनुमान है। हालांकि मोदी भक्तों को पाई पाई जुटाकर के इस फिल्म को हिट करवाना चाहिए था, पर वो लोग भी क्या करें बेचारे, पैसे की किल्लत के कारण अपने पापा मोदी जी की बायोपिक हिट नहीं करवा पाए थे, कंगना की कहां से करवाएंगे। वैसे Kangana Ranaut की मंदबुद्धि वाली इमेज को देखते हुए इन्हें भारत का राजदूत बनाकर तत्काल इजराइल भेज देना चाहिए। कंगना अपनी काबिलियत से हमास का अंत कर इजराइल को भी भारत की तरह विश्वगुरु बना डालेंगी। अशोक कुमार पांडे कह रहे हैं, एक समय एक मंत्री जी एक फिल्म के चलने से देश की अर्थव्यवस्था के बेहतर होने का दावा कर रहे थे। अब अग्निहोत्री के बाद कंगना की Tejas के पहले दिन ही उखड़ जाने से देश की अर्थव्यवस्था के बदतर होने का अनुमान लगाया जाए या दोनों के आदर्श फलाना जी की पॉपुलैरिटी के गिरने का। अग्निहोत्री वाली फिल्म को तो उनका प्रचार भी नहीं बचा पाया था। दोस्तों, कई लोगों का मानना है कि अब कंगना का जो मेलोड्रामा और भाजपा समर्थकों को खुश करना है वो अब किसी काम नहीं आ रहा है। उनकी फिल्म लगातार फ्लॉप ही हो रही हैं। ऐसे में कंगना को अपनी फिल्मों के प्रमोशन के लिए राजनीति का या तो सहारा लेना छोड़ देना चाहिए या तो फिर खुल करके राजनीति में ही कूद पड़ना चाहिए। हो सकता है शायद तब भक्त लॉबी उन पर मेहरबान हो जाए। आपको क्या लगता है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।